नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Education Point में। आज हम आपको बताने जा रहे हैं Delhi subordinate services selection board के बारे में, यानी कि DSSSB की जो न्यू नोटिफिकेशन है हम उसके बारे में आज आपको बताएंगे। जो भी मेरे फ्रेंड्स नए हैं चैनल पर, सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, आगे जो न्यू नोटिफिकेशन है आपको मिलती रहेंगी। आज हम बात करेंगे DSSSB के बारे में, जिन्होंने पोस्ट निकाली थी दिल्ली बोर्ड ने, अलग-अलग वैकेंसी निकाली गई थी और उनका एग्ज़ाम जो है वो कैसे होगा, कब होगा, ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन होगा, उन सभी के बारे में हम आपको बताएंगे। तो सबसे पहले हम आपको बता दें कि एग्ज़ाम डेट क्या रहेगी, हम आपको वो भी बताएंगे। एग्ज़ाम आपका ऑफलाइन होगा या ऑनलाइन होगा, हम आपको वही बताएंगे। एडमिट कार्ड कब आएंगे, क्या डेट दी है गवर्नमेंट ने, दिल्ली बोर्ड का क्या क्या क्राइटेरिया रहेगा, वो सभी की जानकारी हम आपको देते रहेंगे। तो बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिएगा। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। सबसे पहले बात करते हैं एग्ज़ाम डेट के बारे में। ये जो है ये वैसे का वैसे नोटिफिकेशन है दोस्तों, जो आपके लिए मैंने कॉपी पेस्ट किया है, तो मैं आपको एक बार रीड भी कर देता हूं आपके लिए। The Delhi subordinate services selection board DSSSB will conduct recruitment exams for teaching posts under the directorate of education from June 8 to June 20। जी हाँ, जो डेट है आपकी DSSSB की वो 8 जून से 20 जून की दी गई है। यानी कि ये कंफर्म है दोस्तों कि आपकी जो डेट है एग्ज़ाम की वो 8 जून से 20 जून के बीच ही रहेगी। और सबसे बड़ी बात मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि जो एग्ज़ाम है आपके वो ऑनलाइन मोड में ही होंगे। किस मोड में होंगे? ऑनलाइन मोड में ही होंगे, फॉलोइंग सोशल डिस्टेंसिंग। जी हाँ, जो दो जो DSSSB है उसने सोशल डिस्टेंसिंग को ध्यान में रखते हुए और पेंडेमिक की जो सिचुएशन जो इंडिया में चल रही है उसको ध्यान में रखते हुए ये निर्णय लिया है कि जो आपके एग्ज़ाम हैं वो ऑनलाइन मोड में होंगे और 8 जून से 20 जून के बीच में ही होंगे। अब चलते हैं आपको एडमिट कार्ड की तरफ। एडमिट कार्ड, जी हाँ, आपका एडमिट कार्ड कब आएगा और एडमिट कार्ड के बारे में क्या नोटिफिकेशन दी है। गवर्नमेंट ने सिर्फ इतना ही कहा है कि जो एडमिट कार्ड है वो shortly on the official website पर गिवन दिया जाएगा, ठीक है। तो बट हमारे अनुमान से ये जो एडमिट कार्ड है दोस्तों वो 6 जून से पहले पहले या 6 जून तक या 6 जून को आपको ज़रूर वेबसाइट पर अवेलेबल होगा। और एडमिट कार्ड के अवेलेबल होते ही दोस्तों हम आपको सबसे पहले बता देंगे कि एडमिट कार्ड आ चुका है और इस साइट पर जाके आप डाउनलोड कर लीजिएगा। तो ये जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और आगे जानकारी नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस करिएगा और सब्सक्राइब करिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट करिए। Thank you so much.